हेलो एवरीवन, दोस्तों आज है 19 मई और 19 मई से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs हम इस ऑडियो में कवर करेंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने all India students community app को डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि डेली के Current Affairs का पीडीएफ आप all India students community app से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको प्ले स्टोर पे जाना है, वहां से all India students community app को डाउनलोड कर लेना है और जल्दी से डाउनलोड करके पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है। यहां पर आप लोगों के लिए कुछ मैथ्स के बहुत ही स्पेशल कोर्सेज अवेलेबल हैं। जो स्टूडेंट्स मैथ्स की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और जिनको डर है मैथ्स से, उनके लिए वहां पर मैथ्स का हर एक कोर्स अवेलेबल है, जिस भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं 70 टू 80% ऑफ के साथ। चलो शुरुआत करते हैं आज के सभी Current Affairs की, लेकिन उससे पहले आज का मोटिवेशन ऑफ द डे. इंतजार करने वालों को इंतजार करने वालों को दोस्तों सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। जी हां दोस्तों, ये स्वयं एपीजे जो हमारे राष्ट्रपति रहे हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, उन्होंने कहा था कि इंतजार करने वालों को सिर्फ उतना ही मिलेगा जितना कोशिश करने वालों ने छोड़ दिया। अब आप क्या हो ये आप स्वयं देखेगा। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, किस राज्य में जलकुंभी से बायोडिग्रेडेबल और कंपोस्टेबल मूरहन योगा मैट विकसित किया गया है? तो ये जो है बायोडिग्रेडेबल और कंपोस्टेबल मूरहन योगा मैट ये विकसित किया गया असम के अंदर। अब क्या है ये, दरअसल आपको पता होना चाहिए जलकुंभी क्या होता है। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। देखो मैं आपको एक इमेज दिखा रहा हूं, आपने देखा होगा गांव में पानी होता है, जहां पर पानी भरा होता है, तालाब होता है, तो उसके ऊपर ये ग्रीन कलर का एक तरीके से ये घास सी जम जाती है, उसको जलकुंभी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जलकुंभी। ये बहुत ही खराब होता है, पानी के सारे जो न्यूट्रिएंट्स है उसको सोख लेता है। लेकिन एक तरीके से विपदा को संपदा में बदला है असम की लड़कियों ने, और इन्होंने एक ऐसा मैट बनाया है, एक ऐसी चटाई बनाई है जिसका नाम इन्होंने दिया है मूरहन योगा मैट। अब इसका इस्तेमाल किसमें किया जाएगा? योगा वगैरह करने में इस मैट का इस्तेमाल किया जाएगा। और ये 100% बायोडिग्रेडेबल है, यानी कि इसका पर्यावरण पर कोई भी गलत प्रभाव नहीं पड़ेगा। और इन्होंने विप, विपदा को संपदा में बदला है। तो करेक्ट आंसर होगा असम के अंदर बनाई गई है मूरहन योगा मैट, जो किससे बनाई गई है? जलकुंभी से। अब अगर बात करें असम की, असम के बारे में मैंने आपको क्या बताया था, असम नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में एक ऐसा राज्य है जो सभी राज्यों को टच करता है। असम के नए मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं? हेमंत बिस्वा शर्मा। हेमंत बिस्वा शर्मा असम के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं। अगर मैं बात करूं सतारिया नृत्य, सतारिया नृत्य हुआ आप लोगों का बीहू, बीहू और बिगरुम बगरुम्बा, ये कुछ नृत्य है जो कहां पर होते हैं? असम के अंदर होते हैं और पेपर में बहुत बार पूछे जाते हैं। वहीं पर अगर आपसे बात करें कि जो आ, ये जो आ, एक तरीके से बनाया गया है कहां की जलकुंभी थी, तो ये जो आ, मूरहन, एक मिनट मैं आपको बताता हूं, ये जो मूरहन है इसका नाम मूरहन योगा क्यों दिया गया?
ये पूछ ले अगर पेपर में इसका नाम मूरहन क्यों रखा है। मूरहन जो है एक पक्षी होता है और ये कहां पर मिलता है? दीप, दीपोर बिल झील के अंदर। दीपोर बिल झील है एक असम के अंदर, वहां पर मिलता है। उसी के नाम पर जो है इसका नाम मूरहन योगा मैट भी रखा गया है। आपको याद होगा काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि वन हॉर्न राइनो के लिए फेमस है, ये कहां पर है? असम के अंदर है। और भारत का पहला, एक तरीके से भारत का पहला एक व्हाइट टाइगर आप बोल सकते हैं कहां पर देखा गया था? ये असम के अंदर ही देखने को मिला था, ठीक है। और अगर बात की जाए, अगर अभी पोबा फॉरेस्ट को एक तरीके से टाइगर रिजर्व में अपग्रेड किया जा रहा है, कुछ ऐसा था, थोड़ा सा मुझे याद नहीं आ रहा है। तो ये सारी जानकारी है इस क्वेश्चन से। आई होप आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, मार्क सेल्बी चौथी बार विश्व चैंपियन बने हैं, इनका संबंध किस खेल से है? तो मार्क सेल्बी, इनका संबंध है स्नूकर से, जिसको आप बिलियर्ड्स वगैरह भी बोल देते हैं, जो टेबल पर गेम्स खेले जाते हैं, ठीक है। स्नूकर से इनका संबंध है और ये चौथी बार विश्व चैंपियन बने हैं। इंग्लैंड से है ये, कहां से है अगर आपसे पूछ ले मार्क सेल्बी है कहां से? इंग्लैंड से। कुछ और नाम है जो मैं आपको बताना चाहूंगा, पेपर में सीधा सीधा पूछ लेता है कि पंकज आडवाणी का संबंध किस खेल से है, तो पंकज आडवाणी का संबंध भी स्नूकर बिलियर्ड से है। अगर आपसे पूछे कोनेरू हम्पी, ये काफी चर्चा में रही क्योंकि अभी इनको BBC sports women of the year का अवार्ड भी दिया गया था। BBC sports women of the year का अवार्ड, कोनेरू हम्पी इनका संबंध चेस शतरंज से है। वहीं पर अगर मैं मनिका बत्रा का बात करूं, यह भी आजकल पेपर में पूछा जाएगा और पूछा भी गया। मनिका बत्रा 2020 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीता था और इनका जो संबंध है वो टेबल टेनिस से है। किससे है? Table tennis. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 6 मई को किस पूर्व प्रधानमंत्री के बेटे का निधन हो गया? तो दोस्तों आपको याद होगा रालोद के, रालोद पार्टी के अध्यक्ष, रालोद पार्टी के एक तरीके से अध्यक्ष और चौधरी चरण सिंह जो कि हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं, इनके बेटे चौधरी अजीत सिंह का कोरोना वायरस के चलते अभी निधन हो गया 6 मई को। ये 6 बार लोकसभा में एमपी रह चुके थे, 6 बार लोकसभा में एमपी रहे, एक बार राज्यसभा में एमपी रहे। और वहीं पर अगर मैं बात करूं चार प्रधानमंत्रियों की कैबिनेट में, चार प्रधानमंत्रियों की कैबिनेट में ये मंत्री भी रहे हैं, बागपत से सांसद रहे हैं। और अगर बात की जाए आपको चौधरी चरण सिंह के बारे में, इनके जन्मदिन को ही हम किसान दिवस के तौर पर मनाते हैं। चौधरी चरण सिंह के जन्म दिवस को ही हम जो है किसान दिवस के रूप में मनाते हैं और 2001 से हमने किसान दिवस को मनाना स्टार्ट किया था, ठीक है। और चौधरी चरण सिंह ने ही कहा था कि सच्चा भारत जो है ये गांव में बसता है। सीधा सीधा क्वेश्चन में पूछ लेता है कि ये वक्तव्य किसका है, ये स्टेटमेंट किसका है कि सच्चा भारत गांव में बसता है, तो याद रखिएगा ये वक्तव्य है चौधरी चरण सिंह का। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया गया? तो हर साल 18 मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया जाता है। इस और इसकी मनाने की शुरुआत स्टार्ट हुई थी 1977 में, इसको मनाना स्टार्ट किया गया था।
इस बार मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस का थीम क्या रहा, अगर आपसे पूछे तो थीम था the future of museums recover and reimagine. The future of museums recover and reimagine इस बार मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस का थीम था। वहीं अगर आपसे पूछ ले वर्ल्ड हेरिटेज डे ये कब मनाया जाता है, वर्ल्ड हेरिटेज डे, तो दोस्तों वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया जाता है कब, 18 अप्रैल को, याद रखिएगा। देखो विरासत संग्रहालय के अंदर क्या होता है, हम जो चीजें हमें मिलती हैं पुरानी होती है, एंटिक चीजों को संभाल कर रख सकते हैं। तो हमेशा याद रखना, याद रखने के लिए सबसे पहले आपको चीजें मिलेगी ना, तो वो 18 अप्रैल को वर्ल्ड विरासत जो आपको मिली वो 18 अप्रैल को, और आपने उसको संग्रह संग्रहालय में कब रखा, एक महीने बाद 18 मई को। इससे आपको दोनों दिन याद रहेंगे, वर्ल्ड हेरिटेज डे 18 अप्रैल और वर्ल्ड अगर पूछे कि इंटरनेशनल म्यूजियम डे ये 18 मई। क्लियर है? चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिस यूनिवर्स 2020 का खिताब किसने जीता? तो 2020 का खिताब अभी हुआ है, कोरोना वायरस के चलते पिछले साल टाल दिया गया था, और इस बार जो मिस यूनिवर्स बनी है 2020 में वो बन गई है एंड्रिया मेजा। कौन बनी है? एंड्रिया मेजा। और ये कौन सा एडिशन था मिस यूनिवर्स का? ये सिक्सटी नाइन्थ एडिशन था। कौन सा? 69। और एंड्रिया मेजा है कहां से? मैक्सिको के, मैक्सिको से है। कहां से? मैक्सिको से। पेपर में पूछा जा सकता है। और इसी के साथ ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत की एडलिना कैस्टेलिनो, भारत की एडलिन कैस्टेलिनो ये जो है टॉप फाइव में रही और रनर, थर्ड रनर अप रही है एडलिना कैस्टेलिनो। 2001 के बाद कोई भारतीय जो है कहां पहुंचा था? मिस यूनिवर्स के टॉप रनर अप में पहुंचा है, और वो भारत भारतीय कौन थी? एडलिना कैस्टेलिनो। जो ये आप इमेज देख रहे हैं यह है एंड्रिया मेजा की, जो उनहत्तरवीं मिस यूनिवर्स बनी है। और आप दूसरा जो इमेज देख रहे हैं ये भारत की है एडलिन कैस्टेलिनो की, जो टॉप फाइव में थर्ड रनर अप पे रही। इससे पहले सेलेना जेटली 2001 में मिस यूनिवर्स की रनर अप पर रह चुकी हैं और उन्होंने एक पोस्ट भी किया था कि 20 साल लग गए भारत को यहां तक पहुंचने में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और वहीं पर अगर आप बात करें 2019 के अंदर मिस यूनिवर्स कौन रहा था, तो आप देख रहे होंगे जोजीबिनी तुंजी का नाम, ये 2019 की मिस यूनिवर्स है, 2019 की जोजीबिनी तुंजी, याद रखेगा ये सिक्सटी नाइन्थ एडिशन था, ठीक है। 2020 का जो होना था वो 2021 में हुआ है, कोरोना वायरस के चलते पिछले साल टाल दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटालियन ओपन 2021 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो करेक्ट आंसर होगा राफेल नडाल ने। किसने? राफेल नडाल ने इटालियन ओपन जीत लिया है। कौन सी बार? दसवीं बार जीता है ये, इन्होंने दसवीं बार जीत जीता है। अभी अगर आपसे पूछ ले बार्सिलोना टाइटल किसने जीता था, वो भी राफेल नडाल ने जीता था, और ये बारहवीं बार जीता था बार्सिलोना टाइटल, बारहवीं बार, और इटालियन ओपन जीता है दसवीं बार। वहीं पर किसको हराकर जीता है? नोवाक जोकोविच को हराकर। इस समय अगर टेनिस की बात करें, नोवाक जोकोविच जो है वो नंबर वन पर है, तो नंबर वन प्लेयर नोवाक जोकोविच को हराकर जीता है राफेल नडाल ने। क्लियर है?
अगर आपसे पूछे ऑस्ट्रेलिया ओपन किसने जीता था, तो वो नोवाक जोकोविच ने जीता था। इस साल बस एक ही हुआ है ऑस्ट्रेलिया ओपन और वो जीता है नोवाक जोकोविच ने। वहीं अगर आपसे पूछ ले कि वुमेन्स का किसने जीता था, तो जापान की नाओमी ओसाका ने। किसने? जापान की है नाओमी ओसाका, इन्होंने। ठीक है, एक और फेमस यहां पर आप नाम देख रहे होंगे वो है अलेक्जेंडर ज्वेरेव का। अभी कुछ दिनों पहले आपको याद होगा मैड्रिड ओपन, मैड्रिड ओपन जीता किसने? अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने। ठीक है, और वुमेन्स का एरेलिना सबालेंका ने, जो बेलारूस की थी, एलेना सबालेंका, एस्ले बाटी को हराकर। अभी नंबर वन पर नोवाक जोकोविच है और वुमेन्स की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की एस्ले बाटी है। कौन है? एस्ले बाटी। क्लियर है, ये सारी चीजें आप याद रखेंगे। अच्छा, अगर वुमेन्स का पूछ ले कि वुमेन्स का इटालियन ओपन किसने जीता है, तो ये जीता है ईगा स्विटेक ने। किसने? ईगा, S W I A T की, ईगा स्विटेक। ये कहां की है? ये पोलैंड की है। दोस्तों कौन सा खिलाड़ी कहां का, ये भी जरूर याद रखिए। जैसे राफेल नडाल की अगर मैं बात करूं, ये स्पेन से है, नोवाक जोकोविच जो है ये सर्बिया से है। इस तरीके से अलेक्जेंडर जो है रशिया से है। ये आप लोगों को पता होना चाहिए क्योंकि एग्जाम में सीधा सीधा पूछ लेता कुछ खिलाड़ी का संबंध किस देश से है। ठीक है, अब आप मुझे कमेंट करके बताओ कि रोजर फेडरर कहां से है। क्या आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं रोजर फेडरर का संबंध किस देश से है? कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों अगर आपको दी गई जानकारी अच्छी लग रही है और वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 मई को किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया? तो अभी हाल ही में 16 मई को सिक्किम ने अपना स्थापना दिवस मनाया। सिक्किम जो अलग अलग तीन देशों को टच करता है और भारत के सिर्फ एक ही राज्य को टच करता है, वो है वेस्ट बंगाल। बात सिक्किम की करें तो ये है जो आप साइड में देख रहे हैं, जो बुजुर्ग व्यक्ति, इनका नाम है प्रीत मोहन सिंह मलिक। ठीक है, ये 2000 अराउंड जब बाईसवां राज्य बना था सिक्किम, उस समय के डिप्लोमेट है। और इस बुक के अंदर, जिनकी इस बुक का नाम है a history of intrigue, a history of intricate alliance, Preet Mohan Singh Malik द्वारा इस बुक को लिखा गया है, Sikkim a history of intricate alliance. और इस पुस्तक के अंदर बताया गया है कि किस तरीके से जो सिक्किम है ये भारत का 22वां राज्य बना था, उस तरीके की उस समय क्या-क्या घटनाएं घटी थी, उन सब का जिक्र होगा इस बुक के अंदर। और यह बुक रिलीज हुई 16 मई को, जिस दिन सिक्किम का स्थापना दिवस मनाया जाता है। इस बुक को लिखा है प्रीत मोहन सिंह मलिक ने। क्लियर है? बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठा संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सड़क सुरक्षा सप्ताह 2021 कब से कब तक मनाया गया? तो अभी छठा संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सुरक्षा सप्ताह जो है ये मनाया गया सत्रह अप्रैल, सत्रह मई से तेईस मई के बीच में ये मनाया जा रहा है। और इस बार इन्होंने जो बोला है यूनाइटेड नेशन की तरफ से, शहर, गांव और कस्बों में जो स्पीड लिमिट है वो कितनी होनी चाहिए, 30 किलोमीटर पर आवर की आराम से चलें, बचकर चलें, जीवन अनमोल है। ठीक है, और किसके द्वारा मनाया जाता है? डब्ल्यू एच ओ द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना कब हुई थी? 7 अप्रैल 1948। और 7 अप्रैल को ही हम क्या मनाते हैं? वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर। कहां पर? जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। अगर आपसे पूछ ले कि डब्ल्यू एच ओ के अभी अध्यक्ष कौन है? टेड्रोस अधनोम। कौन है? टेड्रोस अधनोम जो है वो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष हैं।
अब अगले क्वेश्चन पर जाने से पहले मैं यहां पर कुछ बुक की बात कर रहा था, और जब भी बुक की बात होती है मैं दो लोगों का नाम आपको जरूर बताता हूं क्योंकि ये पेपर में जरूर आएगा, याद रखिएगा। शरण, शरण कुमार लिम्बाले, शरण कुमार लिम्बाले, इन्होंने जीत लिया है तीसवां सरस्वती सम्मान। कौन सा? तीसवां सरस्वती सम्मान। और एक नाम है शरद पगारे, नाम याद रखिएगा। शरण प-, कुमार लिम्बाले पूछता है तो सरस्वती सम्मान जीता है, और शरद पगारे पूछता है तो तीसवां व्यास सम्मान जीता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप याद रखिएगा। तीसवां व्यास सम्मान जीता है किसने? शरद पगारे ने, और शरण कुमार लिम्बाले ने तीसवां सरस्वती सम्मान। तो दोस्तों अब आप लोगों के लिए आज का question, question of the day, राष्ट्रपति जो बिडेन के वरिष्ठ सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। और मैंने, अ, जैसा कि आपको बताया था, बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे ऐसे हैं जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है लेकिन वीडियो को देखते हैं, तो प्लीज वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आप लोगों के पास, बहुत सारे लोगों के पास वीडियो का नोटिफिकेशन ही नहीं पहुंचता है कि वीडियो कब अपलोड हुआ। तो आप लोग जो है वीडियो को लाइक जरूर किया करें और सब्सक्राइब करके रखो चैनल को, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। और बेल आइकन जरूर दबाओ ताकि हर एक अपडेट आपको तुरंत मिले, तुरंत आपके आएगा। और बेल आइकन दबाते वक्त सारे नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, ऑल कर लेना, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करके बताइएगा वीडियो लगी कैसी। और आप मुझे कमेंट करके एक और बताएंगे, एसोसिएट जनरल, ठीक है, अटॉर्नी एसोसिएट जनरल, ये किसे नियुक्त किया गया अमेरिका में, कमेंट करके बताओ। थैंक यू, जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all, bye bye.